नमस्कार, मैं हूं Nivedita. दस मार्च को होली है और होली रंगों का त्योहार है, जिसमें अलग अलग रंगों के साथ साथ अलग अलग राजनीतिज्ञों के भी कई तरह के रंग सामने आते हैं। इसमें हुड़दंगी रंग, जुमलेबाजी रंग, घोटालेबाजी रंग, बयानबाजी रंग, देशभक्ति रंग, मन की बात रंग, कवि रंग जमकर लगाया जाता है, क्योंकि बुरा न मानो होली है। और होली के ही बहाने राजनीतिज्ञ अक्सर ऐसे कटाक्ष कर जाते हैं जो दूसरे पक्ष को बुरे तो लग सकते हैं, लेकिन बुरा लगाएं कैसे, होली जो है। और अब जब होली आ ही गई है तो फिर राजनीतिज्ञों का होली मनाने का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। इसका सबसे पहला मजा लेना शुरू किया BJP के नेता कैलाश विजयवर्गीय ने, जो कि madhya pradesh सरकार में शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व में सालों तक मंत्री पद संभाले रहे और indore के लोकप्रिय नेता भी हैं। अपने ट्विटर अकाउंट के जरिए कैलाश विजयवर्गीय ने madhya pradesh में जारी horse trading की घटना पर ट्वीट किया। लिखा, कांग्रेसी आपस में लड़ रहे, रायता दिया बिखराए, दिग्गी चाचा समेट रहे पर समेटा ना जाए, बुरा न मानो होली है। फिर इसी मुद्दे पर कैलाश विजयवर्गीय ने एक और ट्वीट किया। लिखा, राजा ही भगाए है राजा ही पकड़ाए, कमलनाथ के ठीक रो मैं ही तुझे बचाए, जोगीरा सारा रा। इससे पहले पूरी Congress को लपेटे में लेते हुए BJP के मंत्री विजयवर्गीय ने लिखा, पूत कुंवारा डोलता मिलती नहीं लुगाई, छाती ऊपर मूंग दले बेटी और जमाई, बुरा न मानो होली है। इस कविता को आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि कैलाश विजयवर्गीय का इशारा किस तरफ है। एक बार फिर आपको ये कविता सुनाते हैं। पूत कुंवारा डोलता मिलती नहीं लुगाई, छाती ऊपर मूंग दले बेटी और जमाई। इस पर आम आदमी पार्टी के पाले से Congress का दामन थामने वाली Alka lamba ने टिप्पणी की है। अब जब बुरा न मानो होली का दौर है ही, तो लगे हाथ इसी में Congress नेता Alka lamba ने भी हाथ धो लिए और कैलाश विजयवर्गीय को उन्हीं के अंदाज में जवाब देने की कोशिश की। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा, छोड़ अपनी लुगाई पूत ने जासूसी कराई, कहत कपिल मिश्रा सीडी में करतूत छिपाई, बुरा न मानो भाई होली है। अब इस मामले को समझने के लिए हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ सकता है। यहाँ Alka lamba ने पीएम मोदी और अमित शाह को निशाने पर लेने की कोशिश की है। बात तब की है जब मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री हुआ करते थे और अमित शाह गुजरात के गृहमंत्री, जिसको लेकर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने साल दो हज़ार सोलह में राष्ट्रीय महिला आयोग को चिट्ठी लिख नरेंद्र मोदी और अमित शाह के खिलाफ मोर्चा खोलने की कोशिश की थी। मामला था snoop gate का, जिसमें गुजरात में एक महिला की जासूसी कराई गई थी और गृहमंत्री अमित शाह के टेलीफोन पर बातचीत का स्टिंग भी सामने आया था। खुलासा हुआ था कि साल दो हज़ार नौ में एक महिला की गैर कानूनी ढंग से जासूसी कराई गई थी, जिस पर उस समय आपके नेता रहे कपिल मिश्रा ने अपने पास सबूत होने का भी दावा किया था। संदेश इतना बड़ा, तंज इतना बड़ा, लेकिन बुरा न मानो होली है। Alka lamba के इस ट्वीट पर कई तरह के ट्वीट सामने आ रहे हैं। कुछ लोग Alka lamba के कैलाश विजयवर्गीय को दिए जवाब को सराह रहे हैं, तो कुछ लोग Alka lamba पर ही, उनके चरित्र पर ही सवाल उठाने लगे हैं। बता दें कि कैलाश विजयवर्गीय BJP के ऐसे नेता हैं जो अक्सर सुर्खियों में बने ही रहते हैं। अभी हाल ही में वो चर्चा में तब आए थे जब उन्होंने सामाजिक संगठन के कार्यक्रम में संशोधित नागरिकता कानून की पैरवी करते हुए एक वाकया साझा किया था। बताया था कि उनके घर में नए कमरे के निर्माण कार्य के दौरान उन्हें छह सात मजदूरों का खान पान का तरीका थोड़ा अजीब लगा, क्योंकि वो भोजन में सिर्फ पोहा खा रहे थे। विजयवर्गीय ने कहा था कि इन मजदूरों और भवन निर्माण ठेकेदार के सुपरवाइजर से बातचीत के बाद उन्हें संदेह हुआ था कि ये श्रमिक बांग्लादेश के रहने वाले हैं। कैलाश विजयवर्गीय के इस बयान के बाद वो सोशल मीडिया पर ट्रोल हो गए थे और पोहा ट्विटर पर ट्रेंड करने लगा था। वहीं Alka lamba की बात करें तो साल उन्नीस सौ चौरानवे में उन्होंने बतौर छात्र नेता अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत की थी। शुरुआती दिनों में Congress के साथ थी। साल दो हज़ार चौदह में उन्होंने आप में शामिल होने के लिए Congress का दामन छोड़ दिया था और साल दो हज़ार पंद्रह में चांदनी चौक विधानसभा क्षेत्र से BJP के अपने निकटतम प्रतिद्वंदी सुमन कुमार गुप्ता को हराकर जीत हासिल की थी। उसके बाद साल दो हज़ार उन्नीस में अभी अप्रैल महीने में ही उनकी आपके विधायक सौरभ भारद्वाज से ट्विटर पर कहासुनी हो गई थी, जिसके बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। साल दो हज़ार उन्नीस में लोकसभा चुनाव के लिए उन्होंने पार्टी के लिए कैंपेनिंग करने से भी इनकार कर दिया था। वो अरविंद केजरीवाल के साथ रोड शो में भी शामिल नहीं हुई थी। फिर अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस में Alka lamba की घर वापसी हो गई थी, मतलब आपका दामन छोड़कर उन्होंने Congress का दामन थाम लिया था। और अब जब वो Congress में हैं और कैलाश विजयवर्गीय जैसे नेता जब Congress पर टिप्पणी करेंगे तो पार्टी के हित में कदम उठाते हुए Alka lamba ने उनकी लिखी कविता पर कविता लिखकर ही जवाब दे दिया।